अभिनेत्री रेखा बॉलीवुड की वो अदाकारा है जो आज भी अपनी अदाकारी और खूबसूरती से युवा अभिनेत्रियों को भी मात दे सकती है। बॉलीवुड इंडस्ट्री में रेखा ने अपनी पहचान अपने दम पर बनाई है। भूख से संघर्ष करते परिवार में जन्मी रेखा ने शून्य से शिखर तक का सफ़र अपने अपने दम पर किया है और आज बॉलीवुड की वो सबसे सफल एक्ट्रेस कही जाती है। रेखा ने सिनेमा में ही नहीं बल्कि राजनीति में भी अपनी अच्छी पहचान बनाई है। रेखा ने पर्दे पर गाँव की गोरी, माँ, प्रेमिका, इंतकाम लेने वाली औरत, विलन, फाइटर आदि हर तरह के किरदार को निभाया और अपनी एक्टिंग से अलग पहचान बनाई। दिग्गज अभिनेत्री रेखा ने अपने बेहतरीन अदाकारी से सत्तर के दशक में लोगों के दिलों पर राज किया। रेखा ने तीन बार फिल्म फेयर की ट्रॉफी जीती है और 55 साल की उम्र में बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड भी जीता है और आज 30 साल बाद भी उनके लिए लोगों में वही दीवानगी है जो 30 साल पहले थी। संसद में भी एक झलक के लिए लोग इनके कायल हैं। इस शख्सियत पर ना कभी उम्र हावी हुई, ना कभी खूबसूरती ने इनका साथ छोड़ा। क्या है रेखा की कहानी, चलिए बताते हैं।
क्या कीमत दे सकते हैं आप?
पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार। ज़िंदगी भर कमाता रहूँगा और लाला के आपके कदमों में डालता रहूँगा। बोलिए, मंजूर है?
इतनी कीमत पे तो मैं सिकंदर की तस्वीर भी न बेचूं।
रियल लाइफ के साथ साथ रेखा की रियल लाइफ में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आए। कहते हैं जब रेखा का जन्म हुआ था तब उनके माता पिता की शादी नहीं हुई थी। रेखा के पिता ने कभी उनकी माँ से शादी की ही नहीं, यहाँ तक कि वो रेखा को अपना खून भी नहीं मानते थे। और यही वजह थी कि जब उनके पिता का निधन हुआ तो रेखा को अपने पिता से इतनी नफरत थी कि वो उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं गई थी। माँ पर कर्ज होने की वजह से उन्हें छोटी उम्र से ही काम शुरू करना पड़ा। पैसे की तंगी के कारण रेखा ने सी ग्रेड फ़िल्में भी की। बॉलीवुड में रेखा को फ़िल्म सावन भादो से पहला ब्रेक मिला। फ़िल्म की सक्सेस ने रेखा के सपनों को उड़ान दी। रेखा ने पूरा बचपन फ़िल्मों में काम कर बिताया है। आपने रेखा को कई फ़ंक्शन में पार्ट लेते हुए देखा होगा, जिसमें वे अधिकतर कांजीवरम साड़ी में नज़र आती हैं, इसीलिए उन्हें कांजीवरम क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं कि रेखा तो एकदम सीधी होती हैं, लेकिन रेखा भानु गणेश की निजी ज़िंदगी बहुत ही टेढ़ी मेढ़ी रही। रेखा का कई लोगों के साथ नाम जुड़ा, लेकिन उन्होंने इन नज़दीकियों को कभी स्वीकारा नहीं। लेकिन मीडिया में इनकी अफेयर्स की खबरें हमेशा सुर्खियाँ बटोरती रहीं।
एक इंटरव्यू में रेखा ने बताया था कि जब रेखा 15 साल की थी तो फ़िल्म अनजाना सफ़र की शूटिंग के दौरान फ़िल्म के को स्टार विश्वजीत चैटर्जी ने उनके साथ बदसलूकी की थी। रेखा ने कहा कि विश्वजीत चैटर्जी के साथ इनको एक रोमांटिक गाना शूट करना था। डायरेक्टर ने जैसे ही एक्शन बोला, विश्वजीत ने रेखा को लगातार किस करना शुरू कर दिया। वह लगातार किस करते रहे, रेखा बहुत अनकंफर्टेबल हो गई थी। डायरेक्टर ने उस समय कट नहीं बोला और कैमरा रोल हो रहा था। वहीं दूसरी ओर सेट पर मौजूद क्रू भी सीटियाँ मार रहे थे। ये मामला इतना बढ़ गया था कि इस सीन को काटने के लिए सेंसर बोर्ड ने कई कोशिश की, लेकिन सीन फ़िल्म से कट नहीं हुआ। मामला कोर्ट तक पहुँचा, जिसके बाद अमेरिका की लाइफ मैगजीन ने इसको कवर किया था। वहीं अमिताभ के आने के बाद से रेखा की ज़िंदगी के मायने ही बदल गए थे। फिर शुरू हुई एक प्रेम कहानी जो जमाने भर के लिए मिसाल बन गई।
तू किसी और की रातों का हसी चाँद सही, मेरी दुनिया के हर रंग में शामिल तू है। मैं किसी राह से गुजरूं, मेरी मंजिल तू है।
इस प्रेम कहानी में बेपनाह मोहब्बत थी, जुनून था, वफाई थी, बेवफाई थी, खुशियाँ थी, दर्द था और बिछड़न था। अमिताभ रेखा का इश्क कहने के लिए तो छुपा रहा, लेकिन उनकी प्रेम कहानियाँ हवाओं में तैरती रहीं।
रेखा जी नेहू कभी आपने देखा है कि कोई औरत इतना पागल हो रही है किसी आदमी के लिए वो भी शादीशुदा आदमी के लिए?
मुझसे पूछिए ना।
हाँ?
मैंने कुछ नहीं कहा।
ये मोहब्बत का वो सिलसिला था जिसका जादू गुजरता वक्त भी कम ना कर सका। अमिताभ रेखा पहली बार फ़िल्म दो अनजाने में नज़र आए थे। रेखा से मुलाकात के तीन साल पहले अमिताभ जया भादुरी से शादी कर चुके थे और बॉलीवुड की स्टार बन चुके थे। वहीं रेखा को कोई अभिनेत्री के तौर पर गंभीरता से नहीं लेता था। फ़िल्म के सेट पर अमिताभ से मुलाकात के बाद रेखा का कायाकल्प हुआ। अमिताभ का ऐसा जादू हुआ कि रेखा अपने काम को पहले से ज़्यादा संजीदगी से करने लगी। फ़िल्म दो अनजाने हिट होते ही बॉलीवुड को एक खूबसूरत जोड़ी मिल चुकी थी। फ़िल्मों की खूबसूरत जोड़ी की केमिस्ट्री अब रियल लाइफ में भी एंट्री मार चुकी थी। फ़िल्म गंगा की सौगंध के सेट पर अमिताभ ने रेखा को परेशान करने वाले एक शख्स की पिटाई तक कर दी थी, जिससे दोनों के अफेयर की खबरें जया तक पहुँच गई। रेखा खुद अपने करीबियों से अपने इश्क और रिस्क का ज़िक्र करने लगी, लेकिन कोई था जो इस लव स्टोरी को नकार रहा था और वे थे अमिताभ बच्चन। रेखा चाहती थी कि अमिताभ इस रिश्ते पर बात करे, लेकिन वो कभी खुलकर बोले ही नहीं। एक बार तो रेखा पार्टी में सिंदूर और मंगलसूत्र पहनकर पहुँच गई, तभी दबी ज़ुबान से आवाज़ उठने लगी कि कहीं रेखा और अमिताभ ने शादी तो नहीं कर ली।
रेखा और अमिताभ की बढ़ती नज़दीकियों की वजह से जया बेहद परेशान रहती थी। एक दिन अमिताभ की गैर मौजूदगी में जया ने रेखा को डिनर के लिए बुलाया। डिनर के बाद जया ने रेखा को कहा कि वह आखिरी सांस तक अमिताभ को नहीं छोड़ेंगी।
अमित मेरे पति हैं। मेरा धर्म है, वो मेरा प्यार है और प्यार मेरी किस्मत बन चुका है। आप ये बाजी हार जाएँगी। मैं कोई।
जिसके बाद रेखा को एहसास हुआ कि उनकी और अमिताभ की जोड़ी कभी नहीं बन सकती। वहीं फ़िल्म सिलसिला में अमिताभ जया रेखा ने एक साथ स्क्रीन शेयर किया। अमिताभ ने यश चोपड़ा को साफ़ कहा था कि जब तक जया रेखा के साथ काम करने की इजाज़त नहीं देगी, तब तक मैं फ़िल्म नहीं करूँगा। फिर यश चोपड़ा ने जया को मनाने की पहल की, जिसका नतीजा हुआ कि जया ने फ़िल्म में खुद के लिए भी काम करने की शर्त रख डाली। फ़िल्म खत्म होने के साथ ही अमिताभ रेखा भी हमेशा के लिए जुदा हो गए। जब फ़िल्म कूली के सेट पर अमिताभ का एक्सीडेंट हुआ था, तब जया बच्चन ने दिन रात अमिताभ की सेवा की। चोट से ठीक होने को अमिताभ ने पुनर्जन्म माना और रेखा को भुलाकर जया के साथ फिर से खुशनुमा सफ़र शुरू करने का फैसला किया। आज भी रेखा और अमिताभ किसी अवार्ड फ़ंक्शन में एक दूसरे को देखकर रास्ता बदल लेते हैं। लेकिन जब 2012 में अमिताभ बच्चन को फ़िल्म फेयर में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला तो रेखा खुद को रोक नहीं पाई। रेखा उठकर जया के पास गई और उन्हें गले लगाते हुए अमिताभ की जीत की बधाई दी। हालाँकि रेखा के शादी ने भी खूब सुर्खियाँ बटोरी। फ़िलहाल रेखा आज सिंगल हैं और अपनी ज़िंदगी को पूरे आराम से जी रही हैं।
जब दिल किसी के प्यार में सुबह शाम गुम रहे तो मोहब्बत इबादत बन जाती है।